वॉशरूम में सिर्फ अंधेरा था। आहाना की सिसकने की बस आवाज़ आ रही थी। तभी अचानक से वॉशरूम की लाइट वापस से आ जाती है, जो कि आहाना के आंखों में सीधे चुभती है, जिससे आहाना अपने आंखों को बंद कर लेती है। फिर उससे कुछ याद आता है, जिस वजह से वह तुरंत अपने आंखों से हाथ हटा उस इंसान को देखने की कोशिश करती है जिसने उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की थी, लेकिन उसे पूरा वॉशरूम खाली मिलता है, जिसे वह चौंक जाती है। वह अपनी नज़र वॉशरूम के चारों ओर घुमा के देखती, लेकिन उसे कोई नहीं दिखता। फिर उसकी नज़र डोर पर जाती है। वह जल्दी से दौड़ते हुए डोर की ओर भागती है, जैसे कोई उसके पीछे पड़ा हो, और जोर जोर से दरवाजे को पीटने लगती है, प्लीज़ प्लीज़ हेल्प मी, और डोर खोलने की कोशिश करती है। डोर का लॉक एक ही बार घुमाने से उसका लॉक खुल जाता है। जल्दी खोल बाहर भागने के लिए करती है। वैसे ही किसी से टकरा जाती है, जिसे महसूस कर वह फिर से डर जाती है, जिसे आहाना उसकी बाहों से छुट्टी की कोशिश करती है और डर से विनती करते हुए बोलती है, प्लीज़ मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। तभी उसे किसी की जानी पहचानी आवाज़ आती है, स्वीटी what happen, तुम क्या कह रही हो, क्या हुआ और तुम इतनी डरी हुई क्यों, तुम्हारे माथे इतना पसीना। वो और कोई नहीं आदित्य था। जब आहाना को वॉशरूम गए हुए आधे घंटे से ज़्यादा हो गए, तब आदित्य को बेचैनी सी होने लगी, इसलिए वह अपने फ्रेंड्स एक्सक्यूजेस कर आहाना को ढूंढने के लिए वॉशरूम साइड आया था। जैसे वो आहाना को वॉशरूम साइड देखना है तो आहाना उसे अचानक से टकरा गई, लेकिन आहाना उसे बहुत घबराई हुई नजर आ रही थी और उसके माथे पर पसीना था और डर से कांप रही थी, जिसे देख आदित्य घबरा जाता है और उसे समझ नहीं आता आहाना हुआ क्या है। आदित्य आहाना को अपनी बाहों में भर उससे अच्छे से संभालते हुए उससे पूछते हैं, स्वीटी what happen, तुम इतनी डरी हुई क्यों, तुम तो वॉशरूम गई थी ना, क्या हुआ मुझे बताओ। आहाना उसकी बाहों में डरती हुई बोलती है। वॉशरूम की डोर की ओर देख वह बोलती है, वहाँ कोई है, वहाँ कोई है, वॉशरूम में कोई है। लेकिन आदित्य को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, इसलिए आहाना को शांत कर उसके गालों पर हाथ रख बोलता है, स्वीटी तुम क्या बोल रही, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, पहले तुम रिलैक्स हो। और उसके बालों को सहलाने लगता है, फिर बोलता है, मुझे बताओ तुम क्या बोलना चाह रही हो, जिससे आहाना की नज़र आदित्य से मिल जाती है और वह आदित्य को देखते हुए और रोते हुए बोलती है, आदि आदि वॉशरूम में कोई था जिसने मेरे साथ बदतमीजी की, मुझे गलत तरीके से ट टच करने की कोशिश की और तो और मेरे साथ ज जबरदस्ती की है, वॉशरूम में कोई है। वह सब फिर याद कर आहाना उसकी बाहों में ही डर से बेहोश हो जाती है। लेकिन आहाना ने ये बात ध्यान नहीं दिया था। आदित्य ये बात सुन उसे किसी ने छूने की कोशिश की है, उसकी स्वीटी उसकी आहाना सिर्फ उसकी थी, किसी ने उसे छूने की कोशिश की, जिसे सुन उसकी आंखें लाल हो जाती है। आहाना को ये बात मालूम नहीं था। आदित्य जितना आहाना से प्यार करता था उससे ज़्यादा आहाना के लिए पॉजेसिव था। आदित्य के सारे दोस्त को पता था। आदित्य को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं है कि आहाना के करीब कोई लड़का आए, अगर उसके करीब जाने के की भी कोशिश करता है आदित्य उसका हाल करता। यह उन लोगों देखा था, उसके लिए वो कितना पागल और जुनूनी था उन सब ने देखा हुआ था। जब वो आहाना को किसी गैर मर्द का देखना पसंद नहीं था तो जब उसने सुनाना को किसी ने आहाना को टच करने की कोशिश की, उसे सुन उसकी आंखें लाल हो जाती है।
वह गुस्से से आहाना के दोनों बाजुओं को पकड़ अपने सामने कर, क्या कहा तुमने, किसी ने तुम्हें टच किया? आदित्य सिंघानिया की जान को छूने की हिम्मत किसकी हुई? उसके दोनों बाजुओं को टाइटली पकड़ हिलाते हुए उसे बोलता है, टेल मी आहाना, वह कौन था? मैंने कहा वह कौन था, मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। लेकिन उसे आहाना की तरफ से कोई भी आवाज़ नहीं आती। उसे महसूस होता है आहाना उसकी पकड़ में झुलसी रही है, जिसे वह आहाना को अच्छे से देखता है। तब वह पाता है आहाना की आंखें बंद है, उसकी बाहों में वह झूल रही है, वह बेहोश हो चुकी है, जिसे देख आदित्य अपना सारा गुस्सा भूल घबरा जाता है और आहाना को अच्छे से पकड़ उसके गाल थपथपाते बोलता है, स्वीटी तुम्हें क्या हुआ, तुम्हें क्या हुआ, कुछ बोलो ना स्वीटी, सॉरी सॉरी, मैं गुस्सा नहीं करूंगा। लेकिन आहाना से कोई जवाब नहीं देती। उसे मालूम हो गया था आहाना बेहोश हो चुकी है, जिसे आहाना को जल्दी से अपनी बाहों में उठाता है और घबराते हुए क्लब से बाहर निकलने के लिए दौड़ लगाता है। वह क्लब की पार्टी हॉल से नहीं जाता, पीछे साइड से आहाना को पार्किंग लॉट की तरफ ले जाता है। आदित्य जल्दी से लिफ्ट के अंदर जा ग्राउंड फ्लोर का बटन टिप पार्किंग लॉट में पहुंचता है। आदित्य के चेहरे पर साफ घबराहट दिख रही थी। वहां आहाना को अपनी बाहों में देख बार बार बोला रहा था, sweetie wake up, sweetie wake up, लेकिन आहाना कुछ भी जवाब नहीं दे रही थी। ग्राउंड फ्लोर में आदित्य के आदमी उसके कार के सामने खड़े थे। जब अपने बॉस को ऐसे घबराए और अपनी मैम को उनकी बाहों में ऐसे देखते हैं तो वह भी चौंक जाते, उन्हें समझ नहीं आता आखिर हुआ क्या। तभी आदित्य उनके सामने आते हुए चिल्लाते या कहो घुराते हुए बोलता है, ओपन the car, जल्दी से हॉस्पिटल के निकलो, और पीछे अपने आदमी को देखते हुए बोलता है, काफी गुस्से और डरावने तरीके चिल्लाते हुए बोलता है, क्लब से एक भी इंसान निकलना नहीं चाहिए मेरे आने तक, वरना तुम सब जिंदा नहीं बचोगे। और हाँ, वॉशरूम की साइड अभी अपने आदमी को भेजो, किसकी हिम्मत हुई आदित्य सिंघानिया से पंगा लेने की। कार के बैक सीट में आहाना को अच्छे से ले बैक ड्राइवर को कार हॉस्पिटल की ओर ले जाने का ऑर्डर देता है। ड्राइवर आदित्य के गुस्से को अच्छे से जानता था, इसलिए कार जल्दी से स्टार्ट कर हॉस्पिटल की ओर बढ़ा देता है। लेकिन आदित्य को पता नहीं था वॉशरूम से लेकर कार के पार्किंग लोट की उन लोगों की सारी हरकतें कोई कैमरा के जरिए लैपटॉप स्क्रीन पर देख रहा था। मैंने तो अभी शुरुआत की तो तुम्हारा ये हाल है, जब मैं तुम्हारा सबसे अजीज चीज़ छीन लूंगा तुमसे तो कैसा लगेगा। उस इंसान का इमोशनल लेस चेहरा सर्द था, लेकिन अभी उसके चेहरे पर गुस्से के भाव थे। उसकी नीली आंखें बार बार आहाना पे जा रही थी जो अभी आदित्य की बाहों में थी, जिसे उसकी हाथों की मुट्ठी बन जाती है। फिर लैपटॉप में वह वीडियो रिकॉर्ड आहाना पे स्टॉप करता है जो कि वह आदित्य की गोद में थी। उसके चेहरे साइड को जूम करते हुए, बस कुछ दिन एंजल, फिर तुम सिर्फ मेरी बाहों में होगी, सिर्फ और सिर्फ मेरी बाहों में। फिर वह अपना सर पीछे की ओर लेदर की सीट पे टीका आहाना के उस टच को याद करता है जो वॉशरूम में अंधेरे में उसको आहाना ने महसूस करते हुए उसके पूरे चेहरे को टच किया था। उसे अभी भी आहाना रुई जैसे मुलायम हाथ अपने चेहरे पर महसूस हो रहे था। कैसे वो आहाना के करीब जाते पागल सा हो गया था। उसके छोटे से शरीर को अपने में समा लेना चाहता था, उसे सिर्फ अपना बनाना चाहता था, इसलिए उसने आज आहाना पर अपनी एक मोहर दी थी जो उसके दिल के पास उसके सीने में उसकी बाइट के निशान के तौर पर थी, जिसे महसूस कर उसे और भी सुकून मिल रहा था। लेकिन अभी कैमरे के फुटेज देख उसे याद आता कैसे आहाना अभी आदित्य की बाहों में थी, कैसे आहाना की बॉडी आदित्य से टच हो रही होगी।
जिसे महसूस कर वो अहाना के लिए और भी पागल हो रहा था और उसे वह याद कर। एंजल एंजल एंजल, सिर्फ तुम मेरी हो, मैं तुम्हें बहुत जल्द अपना बना लूंगा, इतना कह अपने चेहरे पर अजीब जुनूनी भाव ले आता। फिर तुम्हें मैं अपनी पिंजरे में कैद रहोगी, तुम्हारे पास कोई भी नहीं आ पाएगा, तुम सिर्फ मेरी रहोगी, तुम्हें छूने का हक, तुम्हें महसूस करने का, तुम्हारी वो खुशबू का हक है, सब मेरा है। आप सब ने सही गैस्ट किया है, ये कोई नहीं हमारे आरवी बाबू राजवीर वर्मा है जो अहाना के लिए इस कदर पागल है। तो आपको आगे आपको पता चलेगा राज अहाना को पाने के लिए क्या क्या करता है। राजवीर के नीली आंखें लाल थी, उसकी आंखों में अहाना को पाने का जुनून सनक था। कुछ ही देर में कार हॉस्पिटल में जा पहुंचती है। मुंबई के सबसे बड़े हॉस्पिटल सिटी हॉस्पिटल जो कि सिंघानिया का हॉस्पिटल था, अहाना को वीआईपी वार्ड में एडमिट किया गया था। आदित्य लेडी डॉक्टर से गुस्से बोलता है जो कि उनकी हॉस्पिटल को बेस्ट डॉक्टर थी, डॉक्टर टेल मी मेरी स्वीटी को क्या हुआ है। डॉक्टर सोफिया आदित्य को देखकर डर भी लग रहा था, लेकिन वह अपने आप को नॉर्मल कर आदित्य को रिलैक्स होने का बोलती है, रिलैक्स आदित्य जी, आहाना को कुछ भी नहीं हुआ, डर की वजह से बेहोश हो गई है, आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है, कुछ ही देर में उन्हें होश आ जाएगा। अच्छा फैन, एक बात जानना है आपको, पास की स्टोरी अच्छी लग रही है क्या? आपको स्टोरी जल्दी भगा कर देखना है कि आपको और भी जानना है कि राजवीर ने आहाना को पाने के लिए क्या क्या किया, कि आपको शादी का जल्दी से एपिसोड दो। और मेरी तबीयत ख़राब में नाक और आँख से पानी आ रहे थे, प्लस मेरे घर में गेस्ट आए हुए थे और मेरे पास खुद का मोबाइल नहीं था, इसलिए मैं आपको एपिसोड नहीं दे पाई। लेकिन अब मैं जितना हो सकेगा मतलब उतना देने की कोशिश करूँगी, मैं आप लोग को धोखा नहीं दे रही थी। मैं तो डर की वजह से कमेंट सेक्शन भी देख नहीं रही, मुझे पता सब मुझे बहुत सुनाया और गाली दिया होगा, इसलिए मैंने सॉरी के तौर पर आज बड़ा एपिसोड दिया है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। मैं एपिसोड अब देने की रोज़ कोशिश करूँगी, रोज़ नहीं तो दो दिन में एक एपिसोड ज़रूर दूंगी। मुंबई की सिटी हॉस्पिटल में वीआईपी वार्ड में बेड पर अहाना लेटी हुई थी। उसके बेड के सीराने के सामने आदित्य खड़ा था। वह बस एकटक अहाना को निहारे जा रहा था, अपने हाथों को ले जा उसके बालों पर रख उसके सर को सहलाते हुए। स्वीटी एम सॉरी, मैं तुम्हारे साथ नहीं था स्वीटी, जिसने भी तुम्हारे साथ ये किया उसे मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। उसने आदित्य सिंघानिया की जान को हाथ लगाने की कोशिश की है, जिसका मतलब उसका इस दुनिया में आखिरी दिन है। उसे बताऊंगा मैं कि मौत क्या होती है, तुम बस मेरे आने का इंतजार करना। आहाना अभी भी बेहोश थी, उसे होश आने में भी दो से डेढ़ घंटे थे। फिर वह उस वीआईपी वार्ड से बाहर निकलता है, दरवाजे को आराम से बंद करता है। डोर के बाहर दो गार्ड खड़े थे और दो थोड़ी दूर होकर आहाना के प्रोटेक्शन के लिए खड़े थे। आदित्य उन गार्ड से बोलता है, मेरे आने तक तुम लोग यहाँ से हिला नहीं, अगर कुछ भी हुआ मेरी स्वीटी को तो तुम सब जिंदा नहीं बचोगे। इतना कहा वह गुस्से से हॉस्पिटल के बाहर निकल देता है। अपनी कार में बैठ डायमंड क्लब के लिए निकाल देता है। डायमंड क्लब मुंबई का सबसे बड़ा क्लब, इसके मालिक का नाम अभी तक किसी को नहीं पता था क्योंकि चार साल पहले ओपन हुआ था। इसमें नॉर्मल लोग जाना ऑफर नहीं कर सकते।
आदित्य की कार डायमंड क्लब के जस्ट सामने आकर रुकती है। क्लब बहुत बड़ा था। सामने एंट्रेंस में क्लब के ऊपर बड़ा सा डायमंड बना हुआ था। क्लब का पूरा इंटीरियर ब्लैक था। क्लब जितना बाहर से दिखने में सुंदर था, उतना ही अंदर से भी। आदित्य कार डायरेक्टली क्लब के एंट्रेंस के सामने रुकती है। आदित्य कार से निकल अपने लंबे लंबे कदम लेते हुए क्लब के अंदर एंटर करता है, जहां उसके आदमी खड़े थे और उसका सेक्रेटरी खड़ा था। आदित्य के चेहरे पर इस वक्त सिर्फ गुस्सा था, जिसे देख उसके पर्सनल सेक्रेटरी को भी उसके सामने आने से डर लग रहा था। आदित्य के सेक्रेटरी के नाम विनय दत्ता था। विनय आदित्य के सामने डरते हुए आता है और आदित्य से बोलता है, सर, जैसा आपने कहा था वैसे हमने किया। हमने सारे कैमरे की फुटेज निकलवा ली है और वॉशरूम के सामने हमारे सारे गार्ड तैनात है और क्लब से एक भी आदमी बाहर नहीं गया। आदित्य गुस्से में बस उसे देख रहा। तभी आदित्य का बेस्ट फ्रेंड राहुल शेखावत आता, जो कि आदित्य की ही तरह एक बिजनेसमैन था। आदित्य के पास आता है और आदित्य को बोलता है, what happen Aditya, क्या हुआ तुमने यहाँ पर ये सब? आदित्य उसे कुछ भी जवाब न दे, डायरेक्टली वह पार्टी हॉल से होते हुए वॉशरूम की साइड जाता है, जहां पर उसकी कई सारे गार्ड खड़े थे और वॉशरूम के गेट के साइड जाता, उस दरवाजे को अपने एक लात से मारतोड़ अंदर जाता है। वॉशरूम पूरा खाली था। जितने भी टॉयलेट रूम थे उन्हें खोलकर देखने लगता है, लेकिन उसे कोई भी नहीं दिख रहा था। वहां के वॉशबेसिन पर जाकर एक लात मारता है, कौन है वो, कौन है वो? वह गुस्से से पागल हो रहा था। उसके सामने जाने के न उसके फ्रेंड और उसके सेक्रेट की हिम्मत हो रही थी। तभी आदित्य का आदमी आया और उसे बोलते हैं, बॉस, हमने सारी जगह चेक की, यहाँ पर कोई भी ऐसा सबूत नहीं मिला कि कोई यहाँ आया। इतनी बोल पाया था कि जिसे सुन आदित्य गुस्से से अपनी गन निकाल उस गार्ड को अपने बंदूकों से भून देता है, जिसे देख उसकी सेक्रेटरी उसके दोस्त डर जाते हैं। आदित्य गुस्से एक एक वर्ड चबाते हुए बोलता है, क्या कहा तुम्हें कुछ भी नहीं मिला? तुम्हारे कहने का क्या मतलब है कि मेरी जान झूठ बोल रही है? लेकिन वह गार्ड जमीन पर पड़ा हुआ था, उसके सर से खून निकल रहा था क्योंकि आदित्य ने फोरहेड पर शूट किया था। मुझे बस वो इंसान चाहिए किसकी इतनी हिम्मत की आदित्य सिंघानिया से पंगा ना ले, उसकी जान को छूने की हिम्मत की उससे मेरे हाथों से मरने से कोई भी नहीं बचा सकता। जो उसके आदमी पीछे खड़े थे वह सब डर जाते हैं। उन्हें कैसे भी करके वो इंसान को ढूंढना होगा, वरना उनका भी वही हाल होगा जो जमीन में पड़े उस गार्ड की तरह। आदित्य गुस्से से वॉशरूम से बाहर निकल जाता है, उसके पीछे उसका सेक्रेटरी और उसका दोस्त भी निकाल देता है। आदित्य डायरेक्टली मॉनिटर रूम की ओर चल देता है, जहां पूरे कैमरे का रिकॉर्ड मॉनिटर में दिखाया जाता है। मॉनिटर रूम में वॉल के एक साइड बहुत सारे मॉनिटर लगे हुए थे, जहां कैमरे से रिकॉर्ड किए हर एक जगह का वीडियो कैमरे रूम का गार्ड दिखा रहा था। उस गार्ड के चेहरे पर अजीब से भाव थी, लेकिन उसने आदित्य को देख अपने चेहरे को भाव एकदम नॉर्मल कर लिए थे, जिसे आदित्य ने ध्यान नहीं दिया। आदित्य बस मॉनिटर को गौर से देख रहा था। आदित्य वॉशरूम के साइड का कैमरा ऑन करवाता है और वहां का फुटेज देखने लगता है। उसे आधे घंटे हो गए थे उस फुटेज को देखते हैं, लेकिन उसे वहां कुछ भी नहीं मिल रहा था। तभी अचानक आदित्य की पागलों की तरह हंसने की आवाज़ आती है, जोरों से हंसने लगता है। इसे देख उसके सेक्रेटरी और उसका दोस्त आदित्य को अजीब तरीके से देखते हैं। आदित्य पागलों की तरह हंसते हुए बोलता है, कोई मुझसे गेम खेलना चाहता है, not bad not bad.
लेकिन उसे पता नहीं आदित्य सिंघानिया कौन सी चीज़। फिर आदित्य कैमरे रूम का सारा सामान फेंकने लगता है, ज़ोर से चिल्लाता है, कौन हो तुम? जिसे देख किसी को भी हिम्मत नहीं हुई, लेकिन आदित्य का सेक्रेटरी अपने बॉस को देख डर रहा था, लेकिन वह हिम्मत कर आदित्य के सामने जाते हुए बोलता है, बॉस, हो सकता है हमें कोई गलतफहमी हुई, क्योंकि यहाँ पर किसी के भी आने जाने का कोई सबूत नहीं है। तभी आदित्य गुस्से से अपने सेक्रेटरी विनय का गला पकड़ लेता और बोलता, तेरी हिम्मत कैसे हुई? तेरे कहने का मतलब मेरी जान झूठ बोल रही है, मेरी जान झूठ कभी नहीं बोलती, मुझे वह इंसान कहीं से भी चाहिए, समझे तुम? समझे। उसके गला और जोरों दबा आदित्य विनय को थोड़ा ज़मीन से उठा देता है, जिसे विनय सांस लेने में तकलीफ़ होने लगती, अपने हाथ छोड़ने की कोशिश करता है कि आदित्य छोड़ दे, लेकिन आदित्य उसका गला नहीं छोड़ा। तभी उसका दोस्त रोहन उसके हाथों को पकड़ बोलता है, आदित्य क्या कर रहे हो? वह मर जाएगा, छोड़ो उसे। तेरे ऐसे करने से वह इंसान नहीं मिल जाएगा, हमें पता है तू सच बोल रहा है, छोड़ो उसे। आदित्य एक झटके से उसे छोड़ देता है, जिसे विनय ज़मीन गिर जाता है और गहरी गहरी सांस ले रहा था। वही किसी लग्जरियस रूम में एक शख्स लेदर के सोफे पे किसी राजा की तरह बैठा हुआ था। उसके लैपटॉप में एक वीडियो चल रहा था जिसमें से कोई व्यक्ति वॉशरूम से बाहर निकल कर जा रहा था अपने इमोशनलेस चेहरे के साथ। वह कोई और नहीं राजवीर मीन आरवी था जिसके हाथों में आईपैड थमा हुआ था, जिसमें वह आदित्य का चिल्लाने का वीडियो देखा था जो मॉनिटर रूम में सारा सामान तोड़ा रहा था। राजवीर आदित्य की वह बातें अपने आईपैड सुन रहा था जिसमें आदित्य बोल रहा था, कोई मेरे साथ गेम खेलना चाहता है, कौन हो तुम? राजवीर वीडियो को स्टॉप करता है और अपने आईपैड को वही के कांच के टेबल पर फेंक देता है और खतरनाक तरीके से हंसता है, जिसे राजवीर का पर्सनल असिस्टेंट रवि मिश्रा जो राजवीर के सोफे के पीछे हाथ बांधे खड़ा हुआ था, वह ये सब देख रहा था। उसके समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था, वह बस अपने बॉस को देख रहा था। तभी राजवीर अपनी खतरनाक हँसी रोक अपने वह डरावनी आवाज में बोलता है, तुमने सही कहा, गेम तो अभी स्टार्ट हुआ है जिसमें तुम अपना सब कुछ खोने वाले हो। Game is on Aditya Singhania, you will lost your everything. वही क्लब के पार्टी हॉल में जहां पहले शोर शराबा डांस प्लस ड्रिंक चल रहा था, अब बिल्कुल एकदम शांत हो चुकी थी। आदित्य ने आज पूरा क्लब ही बुक किया था। वह इतना खुश था अपनी शादी आहाना से एक महीने बाद होने की खुशी में, जिस वजह से आज क्लब में आदित्य और आहाना के कॉलेज फ्रेंड्स और बिजनेस फ्रेंड आए हुए थे। लेकिन अब उसके उलट उनके सारे फ्रेंड्स और क्लब के मैनेजर और सभी वर्कर सब एक लाइन में खड़े किए हुए थे। आदित्य किसी राजा की तरह सोफा पर बैठे हुए अपने हाथ में गन घुमाते हुए बोलता है, किसी ने मेरी स्वीटी पे अपनी नज़र उठाने की हिम्मत की है, लगता है उसे अपनी जीने की इच्छा खत्म हो गई है। जिससे सुन सब लोग डर जाते हैं। उन्हें तो समझ ही नहीं आ रहा था कि यहाँ क्या हो रहा है। सब बस एक कोने में खड़े थे क्योंकि आदित्य गार्ड किसी को भी क्लब से बाहर जाने नहीं दे रहे थे। और हाँ अर्शी जी, हीरो कोई प्लेबॉय नहीं है, हीरो जो हीरोइन के पीछे दीवाना है। अभी स्टोरी शुरू से पढ़िए, आपको समझ आएगा।
अहाना 19 साल, राजवीर 26 साल, आदित्य 26 साल, अभिमान 27 साल, प्रिया 18 साल। मैं अभी आप लोग को किसी का अच्छे से इंट्रोडक्शन इसमें नहीं दे रही क्योंकि अभी और आगे किरदार आएंगे सेकंड में लीड, इसलिए मैं भी अच्छे से इंट्रोडक्ट नहीं कर रही किसी का भी। अभी स्टोरी स्टार्ट हुई है, लेकिन आप लोग बोलने की वजह से मैंने एज बता दिया है। अभी आदित्य का हैंडसम चेहरे गुस्सा से लाल था और वो अपनी सर्द और गुस्से भरी आवाज में घुराते हुए बोलता है, Who dares to touch my girl? लगता आदित्य सिंघानिया खौफ नहीं था उसे, तभी उसने ऐसी हरकत करने की हिम्मत की है। फिर आदित्य अपना गन निकल उन सभी पर सीधा तान देता है, जिसे देख सब डर जाते हैं क्योंकि आदित्य को फर्क नहीं पड़ता उसका दोस्त या बिजनेस फ्रेंड हो, जिससे उसे सभी लोग डर जाते हैं। सब डर से कांपने लगते हैं। उसके बिजनेस फ्रेंड उसी की तरह रिच थे। वो आदित्य कुछ बोलना चाहते थे लेकिन आदित्य के हाथ में गन देख और उसका गुस्सा भी अच्छे से जानते थे वह, इसलिए वह लोग डर से की वजह से वह कुछ नहीं बोल रहे थे हैं। वही आदित्य उन पर अपनी गन ताने हुए बोलता है, जिसने भी मेरी जान के साथ यह हरकत की है, एक बार मेरे हाथ आ जाए फिर मुझे उसके साथ उसके पूरे खानदान को ख़त्म करने में एक भी सेकंड नहीं लगेगा। उसकी यह बातें सुन सब डर जाते हैं क्योंकि वह जानते हैं आदित्य कितना पावरफुल है, वह जो बोलते हैं वह कर सकता है। तभी आदित्य को हॉस्पिटल से फ़ोन आता है जिसे वो पिक करता है। कुछ सुनने के बाद वह बोलता है, मैं कुछ देर में आ रहा हूँ, जिसे वह सब भूल जाता है और वह हॉस्पिटल निकलने के लिए अपने एरोगेंट तरीके से उठता है, जिसे देख सब राहत की सांस लेते हैं। तभी फिर वह निकलते वक्त अपने से सेक्रेटरी को देखता है और अपने सर्द आवाज़ में बोलता है, जो पा अभी भी अपना सर झुकाए खड़ा था। तभी आदित्य की आवाज़ आती है, मुझे ये क्लब का नामो निशान कल तक नहीं चाहिए, वह इंसान मुझे कल तक मेरे कदमों में चाहिए। जिससे आदित्य का पीए चौंक जाता है क्योंकि ये कोई नॉर्मल क्लब नहीं था, मुंबई का सबसे बड़ा क्लब था। जैसे ही आदित्य का पीए कुछ बोलने वाला ही होता है, आदित्य का गुस्सा भरा चेहरा देख डर जाता है। तभी उसका दोस्त राहुल आकर बोलता है, Aditya we can't close this club. तुझे पता ये क्लब किसका है? उसी आरवी का जिसके साथ हमने कई बार बिजनेस करने की कोशिश की लेकिन उसने रिजेक्ट कर दिया था। ये क्लब उसी का है। मैंने उसके बारे में पता किया, मुझे पता चला उसका अंडरवर्ल्ड में भी उसका दबदबा है। हम उसका ये क्लब डिस्ट्रॉय कर उससे दुश्मनी मोल लेंगे, जिससे हमें आगे चलकर बिजनेस में प्रॉब्लम होगी। जिसे सुन आदित्य के हाथों की मुट्ठी बन जाती है क्योंकि आदित्य किसी के आगे झुकना पसंद नहीं था, लेकिन यह आरवी इसका नाम जब भी आदित्य सुनता उसे एक अजीब सी बेचैनी और गुस्सा आता है। आदित्य दांत पीसते हुए वहां से चला जाता है और वह हॉस्पिटल के लिए निकल देता है। वही मुंबई की सिटी हॉस्पिटल में आहाना के वीआईपी वार्ड में आहाना को होश आ चुका था। आदित्य उसके बेड के सामने खड़ा था और आहाना बेड पर बैठे ही उसकी कमर को अपने दोनों हाथ से पकड़ उसके सीने पर अपना सर रखे रो रही थी। आदित्य उसे शांत करा रहा था। आदित्य उसके बाल सहला रहा था। आहाना अब शांत हो गई थी। आदित्य महसूस करता है आहाना शांत हो गई है तो उसके चेहरे को अपने दोनों हाथ से पकड़ उसके माथे को चूमने को हुआ, वैसे ही आहाना अपने चेहरे को उसे दूर कर लेती है।
जिसे महसूस कर आदित्य की हाथों की मुठिया बन जाती है, लेकिन वो आहाना को नहीं दिखाता। अब आहना आदित्य से अलग बेड पर अपनी मुंडी नीचे किए बैठी थी, जिसे देख आदित्य उसकी बाल को सेहला, मैं तुम्हारे डॉक्टर से डिस्चार्ज के बारे में पूछ कर आता हूँ। आहाना अपनी मुंडी हिला देती। आदित्य रूम से बाहर निकल वहां के सामने वॉल में जा अपना मुक्का जोर से मारता है, जिसे उसके हाथों से खून आने लगता है, लेकिन उसे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। उसके गार्ड डर से आदित्य को देख रहे थे, लेकिन उन्हें कुछ बोलने की हिम्मत नहीं थी इसे आदित्य का गुस्सा देख। कुछ देर में आहाना और आदित्य दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े हॉस्पिटल से बाहर निकल रहे थे। आदित्य कार के पास जाता है, तभी ड्राइवर जल्दी से कार डोर ओपन करते हैं। आदित्य आहाना को अच्छे से बैठाता है, फिर वह भी कार में बैठ जाता है। ड्राइवर कार ओबरॉय मेंशन के लिए निकल जाता है। आधे घंटे हो चुके थे, लेकिन कार में बिल्कुल सन्नाटा पसरा हुआ था। आहाना आदित्य से दूर विंडो चिपक के बैठी हुई थी, जिसे महसूस कर आदित्य गुस्से से पागल हो रहा था। तभी कार रुकने की आवाज़ आती, क्योंकि गाड़ी ओबरॉय मेंशन पहुंच चुकी थी। आहाना जैसा ही निकलने को होती है, आदित्य तुरंत कार से निकल आहाना को अपनी गोद में उठा लेता है और मेंशन के अंदर आहाना अपनी गोद में लिए चल देता है। आना आदित्य की गोद से उतरने की कोशिश करती है और आदित्य से बोलती, आदि मैं ठीक हूँ, मुझे छोड़ो, मैं खुद जा सकती हूँ, तुम अपने घर जाओ। लेकिन आदित्य उसे कुछ भी जवाब नहीं दे रहा, वह चुपचाप मेंशन के अंदर बढ़ता जा रहा था। इस वक्त मेंशन में एकदम शांत था, क्योंकि रात के दो बजे बज रहे थे। आहाना के घर में सब सो रहे थे और आहाना के माँ बाप को पता था आहाना और आदित्य के साथ पार्टी करने गई और अभिमान अपने बिजनेस ट्रिप के लिए लंदन गया हुआ था सात दिनों के लिए। आदित्य को आहाना का रूम पता था कहाँ है। वह आहाना को अपनी गोद में लिए लिफ्ट में जाता है और सेकंड फ्लोर का बटन टिप आहाना को अपनी गोद में ही लिए खड़ा रहता है। कुछ देर में आदित्य आहाना के रूम में पहुंचता और उसे बेड पर लेटा उसके सैंडल को निकालो, उसे ब्लैंकेट अच्छे से उड़ा देता। आदित्य आहाना को देखने लगता। आहाना उसे देखते हुए बोलती है, आदित्य तुमने देख लिया, मैं ठीक हूँ, अब तुम घर जा सकते हो। लेकिन आदित्य कुछ जवाब नहीं देता, वही रूम में लगे सोफे पर जा बैठे आहाना को देखने लगता है। आहाना जानती थी आदित्य उसकी कोई बात नहीं सुनने वाला, इसलिए चुपचाप लेटी रहती है। उसे अपने ऊपर आदित्य की नजरें महसूस हो, वह उसकी तरफ से अपना मुंह फेर दूसरे साइड अपना मुंह कर देती है और उसकी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। उसे अपने साथ हुए रात का हादसा अभी भी याद था, जिससे वह भूल नहीं पा रही थी। वह अपने मन में सॉरी आदित्य बोल अपनी आंखें बंद कर लेती है। उसकी आंखों के कोने से आंसू अभी भी गिर रहे थे। वही सुबह के सात बजे बजे वही आरवी कॉरपोरेशन में बत्तीस से फ्लोर राजवीर के केबिन में राजवीर एक टक लैपटॉप स्क्रीन में कुछ देख रहा था। उसकी आंखें लाल थी, ऐसा लग रहा था वो रात भर सोया ना हो। उसकी आंखों के सामने आहाना के रूम का लाइव फुटेज चल रहा था, जिसमें आहाना अपने बेड पर लेटी हुई थी। और हाँ आराधना जी, आप बोल रही थी आदित्य तो अच्छा है तो उसे ही हीरो होना चाहिए। ऐसा जरूरी नहीं कि जब भी हीरोइन किसी से प्यार करे और हीरो से शादी कर ले तो हीरोइन जिससे प्यार करे वह हमेशा कमीना लड़का निकले। ये भी तो हो सकता है कि दूसरा लड़का भी उसे प्यार करता हूँ।
वही आरवी कॉरपोरेशन में बत्तीस से फ्लोर राजवीर के केबिन में राजवीर एक टक लैपटॉप स्क्रीन में कुछ देख रहा था। उसकी आंखें लाल थी, ऐसा लग रहा था वो रात भर सोया ना हो। उसकी आंखों के सामने आहाना के बेडरूम का लाइव फुटेज चल रहा था, जिसमें आहाना अपने बेड पर लेटी हुई थी। सब चीज़ से बेखबर हो आराम से अपने सपनों की दुनिया में किसी प्रिंसेस की तरह बेड पर सोई रही थी। राजवीर एकटक आहना को सोते हुए लैपटॉप की स्क्रीन में देख उसकी तस्वीर को छू किसी सनकी की तरह गुनगुना गुनगुनाता है। देखा हजारों दफा आपको, फिर ये बेकरारी कैसी है, संभाले नहीं संभलता ये दिल। ये वाली लाइन राजवीर ने आहाना की सोते हुए तस्वीर को देख अलग ही सनक में गुनगुनाया। कुछ आप में बात ऐसी है। ये रोमांटिक गानों के कुछ लाइन भी राजवीर के होठों से किसी डरावने धुन की तरह लग रही थी। फिर लैपटॉप में अहाना की बेडरूम लाइव वीडियो में अहाना के सोते चेहरे को और जूम कर अपने हाथों से छूते हुए ऐसा महसूस कर वो उसे रियल में टच कर रहा हो। वह अपना सर टेढ़ा कर किसी सनकी की तरह लैपटॉप स्क्रीन को घूरते हुए अपनी कर्कश भरी आवाज में, एंजल, एंजल, हमेशा तुम्हें इस लैपटॉप की स्क्रीन में कैद देखा है। जिस तरह तुम इस लैपटॉप की स्क्रीन में कैद हो उसी तरह मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में कैद रखना चाहता हूँ। बस कुछ पल की देर है। पहला स्टेप मैं ले चुका हूँ, सिर्फ दो स्टेप है, तीसरी स्टेप में तुम मेरे पास होगी एंजल। उसके बाद तुम सिर्फ मेरी होगी, सिर्फ मेरी। राजवीर वर्मा की। तभी उसे याद आता है कैसे आदित्य रात भर सोफे पर बैठा सोती हुई आहाना को निहारे जा रहा था, फिर उसके सोने के बाद कैसे वो उसके पास जा उसके माथे को चूमा था, जिसे याद कर राजवीर पगला सा हो जाता है और अपने सामने पेपरवेट उठा गुस्से चिल्लाते, she is only mine, only mine. Paperweight window पर दे मारता है, जिससे कांच के टूटने की जोरदार आवाज आती है और कांच के टुकड़े टूटे के जमीन पर नजर आते हैं। लेकिन इससे राजवीर को कोई भी फर्क नहीं पड़ता। तभी उसकी कानों में आहाना की चीखने की आवाज़ आती है जो वही लैपटॉप में से आ रही थी। आहाना की नींद खुल चुकी थी। वह एक चीख के साथ उठती है। Please leave me. Ahana bed पर बैठी हुई थी और वो हाफ रही थी। उसे वो रात के हुए हादसा का सपना फिर से आया था। उसे महसूस हो रहा था वो इंसान उसे जलती हुई निगाहों से उसे घूर रहा हो, उसे अपने भारी भरकम शरीर से उसे दबा और मसल रहा था, जिसे याद कर आहाना को और भी ज़्यादा डर लग रहा था। वह उसे अपनी यादों से निकाल भी नहीं पा रही थी। वो अभी पूरे पसीने से तरबतर थी और वह डर से कांप रही थी। वह अपने बेड से लड़खड़ाते हुए उठती है और वॉशरूम की ओर दौड़ लगाती है। राजवीर अपने लैपटॉप में आहाना की सारी हरकतें देख रहा था। उसके चेहरे पे एक टेढ़ी मुस्कान आ जाती है। एंजल, एंजल, तुम्हारे दिल में मेरे लिए जगह बन गई है, चाहे वह क्यों ना डर से हो। और डर उस प्यार से भी ज़्यादा ताकतवर होती है। अब उसके लैपटॉप में रूम का फुटेज बंद हो वॉशरूम का फुटेज शो होने लगता है, जिसमें आहाना वॉशरूम के वॉशबेसिन के सामने खड़े होकर अपने चेहरे को बार बार धो रही थी।
जिसे उसका दूध सा चेहरा हल्का लाल हो गया था, लेकिन आहाना अपने चेहरे को बार बार धोए जा रही थी, जिससे चेहरा और भी लाल हो रहा था। एक बात आहाना बहुत गोरी थी, दूध जैसी थी। आहाना अपना फेस बार बार धोते हुए बोलती है, वह मेरा कुछ नहीं कर सकता, मेरा कुछ नहीं कर सकता, मैं अपने घर में हूँ, अब मैं सेफ हूँ, आदित्य उसे छोड़ेगा नहीं। बस यही बड़बड़ जा रही थी, तभी उसकी नज़र अपने हाथों पर जाती है, जहाँ उसके राइट हैंड पर उस इंसान ने काटा हुआ था। आहाना अपने हथेलियों के पीछे के हिस्से को देखती है, जहाँ उस इंसान ने काटा हुआ था। उसके दांतों के निशान अब नीले से काले हो रहे थे, जो उसकी गोरी त्वचा पे और भी ज़्यादा उभर के दिख रहे थे। आहाना उस निशान को छू के देखती है तो उसे दर्द होता है, जिसे उसकी आह निकल जाती है। उसकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। उस निशान को आहाना अपने दूसरे हाथ से जोर से रगड़ने लगती है, उससे होने वाले दर्द को भूल जैसे उस निशान को छुड़ाना चाहती हो और वॉश बेसिन में अपने हाथ को बार बार धोने लगती है। उसे याद आता है कैसे उसने उसके सेंसिटिव पार्ट पे भी बाइट किया था। वह जल्दी से अपनी ड्रेस की स्ट्रैप नीचे करती है। उसने रात वाले कपड़े ही पहने हुए थे। अपनी ड्रेस के सटेप को उसकी लेफ्ट साइड के सीने से नीचे करती है, जिससे उसका लेफ्ट साइड का सीना विजिबल हो गया था। फिर वह अपने आप को मिरर में देखने की कोशिश करती है। जैसी वह अपने आप को मिरर में देखती है, उसे अपने सीने पर उस इंसान के बड़ी बेरहमी से गहरे दांतों के काटने के निशान मिले, जो उसके दूध से त्वचा पे नीले से काले रंग के हो रहे थे। आहाना उसे अपने कांपते हाथों से टच करके देखती है तो उसे दर्द होता है। आहाना उसे देख रोते हुए शावर की ओर दौड़ लगाती है। सावर के नीचे खड़ी हो जाती है। सावर का ठंडा पानी उसके बॉडी पे बह रहा था, लेकिन आहाना को कोई भी फर्क नहीं पड़ता। कैसे उस इंसान ने इस निशान को देते वक्त अपनी मदहोशी भरी आवाज में बोला था, यह मेरी सनक की पहली मोहर है तुम पर एंजल। आहाना रोते हुए अपने सीने पे हाथ रखती है जहां उसने काटा था और उसे रगड़ने लगती जैसे उसकी उस निशान को मिटा देना चाहती, लेकिन वह मीट नहीं रहा, वो हिस्सा पूरा लाल हो चुका था। आहाना गुस्से से अपने सारे कपड़े गीच के निकालने लगती है। आहाना ऐसे करने से कपड़े फटने लगे थे। अब आहाना ने अपने सारे कपड़े निकाल जमीन पर फेंक दिए थे और शावर के नीचे नेक रोते हुए बैठ जाती है। वह अपनी गर्दन पे हाथ रख रगड़ कर धोने लगती है। उसे याद आता है वह इंसान कैसे उसके चेहरे गर्दन के करीब आया था, कैसे उसे सूंघ रहा था, कैसे उसके होठों पर किस किया था। अपने हर उस हिस्से को अपने हाथों से रगड़ने लगती है जैसे उसके छुअन को मिटा देना चाहती हो। उसे अभी भी वह सब महसूस हो रहा था। उसे उसकी वो डरावनी आवाज़ अभी भी उसके कानों में गूंज रही थी। कैसे उसे डरावने तरीके से एंजल बोलना, उसके करीब आ उसे ये बोलना, किसी गैर मर्द की बू तुम्हारे बदन से आ रही है एंजल। उसके बॉडी के बारे में बोलना, Angel you are so soft. सभी बातें उसके कानों में गूंज रही थी। उसने अपने इतने करीब आने का हक किसी को भी नहीं दिया था, यहाँ तक आदित्य को भी नहीं। किसी आहाना, किसी अनजान इंसान को अपने इतने करीब याद कर आहाना को खुद से घींच आ रही थी।
अगर उसके करीब कोई आ सकता था तो सिर्फ आदित्य था, सिर्फ आदित्य, उसके अलावा किसी को सोच भी नहीं सकती थी। उसे समझ नहीं आ रहा था वह अपने आप को आदित्य के पास कैसे ले जाएगी। आहाना वॉल से लगे हुए फ्लोर पर बैठ जाती है, शावर के नीचे अपने आप को समेट घुटनों में अपने चेहरे को छुपा रोने लगती है। राजवीर आहाना के सभी एक्शन को बड़ी गौर से देख रहा था, कैसे आहाना अपने बॉडी से कैसे उसके बाइट के निशान को मिटा रही थी और अपने बॉडी को कैसे अपने हाथों से फोर्सफुली वॉश कर रही थी। राजवीर एकटक आहाना को देखते हुए एक टेढ़ी मुस्कुराहट के साथ किसी सनकी की तरह बोलता है, तू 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 एंजल, ये जो तुम्हारे जिस्म पर निशान है ये मेरी सनक की पहली मोहर थी, जो अब तुम्हारे जिस्म से हो रूह तक पहुंच गई है, जिसे तुम चाह कर भी नहीं हटा सकती हो। तुम मेरे जितने करीब आओगी ये मोहर तुम्हें मेरे सनक के तौर पर तुम्हारे जिस्म और दिखेगा। एंजल, तुम मेरा प्यार नहीं, जिद, जुनून और सनक हो, जो उस प्यार से भी बढ़कर है। राजवीर एक सनकी की तरह ये गाना गुनगुनाता, तुझे अपना बनाने की सनक मुझ पर छाई है, हद से भी ज़्यादा छाई है। तभी राजवीर के केबिन का डोर नोक होता है, जिससे राजवीर का ध्यान टूटता है। राजवीर अपने फिर से अपने पहले वाले रूप में आ जाता है, एक्सप्रेशनलेस चेहरे के साथ चेयर पर बैठ जाता है, सर्द आवाज में कमिंग बोलता है। एक नज़र लैपटॉप की स्क्रीन में आहाना को देख अपने लैपटॉप को बंद कर देता, तभी उसका पर्सनल असिस्टेंट अंदर आता है। वह अपनी मंडी नीचे ही किए बोलता है, सर आपकी मीटिंग दस मिनट बाद है। उसका पा रूम का हालत देखा तो चौंक जाता है, क्योंकि हर जगह कांच के टुकड़े थे, लेकिन वह सबको नज़रअंदाज कर अपने सर को नीचे करे खड़ा रहता है। राजवीर कोई जवाब न दे अपने एरोगेंट स्टाइल में खड़ा होता है, अपने सूट को ठीक कर मीटिंग रूम के लिए बढ़ चलता है, उसके पीछे उसका पा भी निकाल देता है। रात का वक्त ओबरॉय मेंशन में नौ बजे बजे। अहाना के डेड अधिराज ओबरॉय हेड चेयर पर बैठे हुए थे, उन्हीं के बाजू में अविका ओबरॉय उनकी धर्मपत्नी बैठी हुई थी। दूसरी हेड चेयर खाली थी जहां अभिमान बैठता है, क्योंकि वह बिजनेस के सिलसिले में लंदन गया हुआ था। अपने माँ बाप सामने अहाना बैठी हुई थी, खाना नहीं खा रही थी, उसका ध्यान कहीं और था और उसका मोबाइल बार बार रिंग कर रहा था, जिसे आहाना इग्नोर कर रही थी। जिसे देखा आहाना के पापा आहाना को बोले, प्रिंसेस आपका ध्यान कहाँ है, आपका फ़ोन बज रहा है और आप खाना क्यों नहीं खा रही हो? डैडी मुझे भूख नहीं है, क्या मैं रेस्ट कर सकती हूँ, मुझे मेरी तबीयत ठीक नहीं लगी। उसके डैड कुछ बोलते उसे पहले आहाना वहाँ से उठ अपने रूम में चली जाती है। ऐसे ही दिन बीते जा रहे थे, शादी का दिन पास आ रहा था। आदित्य अपने पर्सनल विला के मिनी बार में बैठा हुआ था। उसका कुछ दिन से मूड खराब था क्योंकि वह इंसान को ढूंढ नहीं पा रहा था। उसने अपनी पूरी ताकत लगा दी थी, अपने कितनों आदमी को मार दिया था, लेकिन उसके बारे में एक भी सबूत नहीं मिल रहा था, जिससे वह गुस्से से फ्रस्ट्रेट और पागल हो रहा था। एक तो आहाना उस दिन के हुए हादसे के बाद से आदित्य से ढंग से बात नहीं कर रही थी। वह उसे कॉल करता था, उसका कॉल रिसीव नहीं करती थी। आदित्य को आहाना से मिले हुए कुछ दिन हो गए थे, उससे मिलने को कहता तो आहाना अपनी तबीयत का बहाना कर उसे नहीं मिलती थी। इस वजह से आदित्य हमेशा गुस्से में रहने लगा था। इस वजह से आदित्य सुबह के वक्त ड्रिंक कर रहा था। तभी आदित्य किसी का कॉल आता है, वह उसकी कंपनी से था। फ़ोन रिसीव कर I am coming कह वहां से अपने कंपनी के लिए निकल देता है।
ओबरॉय विला में सभी सुबह का ब्रेकफास्ट कर रहे थे। वो सब डाइनिंग टेबल पर बैठे हुए थे। आज अभिमान भी अपने हेड चेयर पर बैठा हुआ था। अपने एक्सप्रेशन लेस चेहरे के साथ अपनी कॉफ़ी पी रहा था। दूसरे हाथ से अपने फ़ोन में इंपॉर्टेंट ईमेल चेक कर रहा। तभी अभिमान की माँ की आवाज़ आती, बेटा तुम नाश्ता क्यों नहीं करते? तुम हमेशा ही कॉफ़ी पी के जाते हो, कुछ तो खा लिया करो, वैसे भी तुम कल रात ही सफ़र से आए हो। चलिए हम अपने सेकंड मेन लीड से मिलते हैं। अभिमान ओबरॉय दूध सा गोरा रंग, बिल्कुल अपनी बहन की तरह। भूरी आंखें जेल से सेट, इनके काले बाल, इनके गोरे चेहरे पर हल्की बियर्ड, तीखे नैन नक्श देखने से लगता है दोनों भाई बहन भगवान ने बड़ी फुर्सत से बनिया हो, लेकिन इनका नेचर अहाना से बिल्कुल अलग। जहां अहाना मस्ती खोर बोलने वाली मस्त मौला टाइप की थी, वही ये उनसे ऑपोजिट गुसेल और कम बोलने वाले थे। लड़कियों से कोसों दूर रहने वाले अखंड सिंगल इंसान अपने ओबरॉय एंटरप्राइज के मालिक थे और इनकी जान इनकी बहन में बसती थी। एक खरोच भी अपनी बहन पे बर्दाश्त नहीं। इनकी हाइट छः फुट तीन इंच। तभी अभिमान अपने एक्सप्रेशन लेस चेहरे साथ ठंडे भाव में जवाब देता, mom I am not in the mood. तो उसकी माँ अपने पति की ओर देखती है जैसे कहना चाह रही हो तुम अपने बेटे को कुछ कहो, लेकिन उनके हस्बैंड अपने कंधे उचका देते हैं, तुम ही संभालो अपने इस नालायक और जिद्दी बेटे को, मैं कुछ नहीं कर सकता। तभी आहना स्टेयर से नीचे उतरते हुए आती है और अपनी सीट पर बैठ नाश्ता करने लगती है, जिसे देख अभिमान अपने एक्सप्रेशन चेहरे के साथ अपनी आंखें छोटी कर अपनी बहन को घूर के देखने लगता है। ये बात उसके मॉम डैड ने भी नोटिस की थी, क्योंकि अभिमान अपने बिजनेस ट्रिप से लंदन से लेट नाइट आया था, जिससे वह जहां से अहाना से मिल नहीं पाया था। जब भी वह किसी भी बिजनेस के सिलसिले में जाता है, अहाना उसे परेशान कर देती थी कि उसके लिए क्या लाएगा और उसे कुछ न कुछ लाने के लिए बोलती थी। जब वो वहां से आता तो उसके पीछे पागलों की तरह घूमती रहती थी और अपना गिफ्ट मांगती रहती थी, लेकिन उसका ऐसे ही अपने आप में शांति से बैठ जाना, जिसे देख सब हैरान थे। अभिमान की आवाज़ आती है जो अपनी बहन को बोलता है, प्रिंसेस what happened, जिसमें आहाना नथिंग बोल ब्रेकफास्ट करने लगती है। तभी आहाना नोटिस करती है कि वह कुछ जानी पहचानी सी आवाज़ है, तो वह अपनी मुंडी उठा देखती है तो अपने भाई को देखकर खुश हो जाती है। वो अपने भाई से बहुत प्यार करती थी, जिसे देख अपनी प्रॉब्लम को भूले खुश होते हुए, क्योंकि उसे देखे हुए कितने दिन हो गए थे। उसके गले लग जाती है, जिसे देख उसकी माँ बोलती है, आराम से बेटा, वो कॉफ़ी पी रहा है। लेकिन उसने आहाना को अच्छे से गले लगाए ही अभिमान अपने एक हाथ में जो कॉफ़ी को डाइनिंग टेबल पर ढंग से रखता है, अपनी बहन का सर सहलाते हुए पूछता है, कैसी थी मेरी प्रिंसेस, जिसे आहाना देख खुश होते हुए बोलती है, बिल्कुल अच्छी, जिसे देखा आहाना के मॉम डैड भी खुश हो जाते हैं, क्योंकि वह कुछ दिनों से अलग ही व्यवहार कर रही थी। तभी उसकी माँ बोलती है, बस हो गया तुम दोनों भाई बहन का प्यार, चलो नाश्ता करो अच्छे से, फिर हमें मंदिर भी चलना है, हम लेट हो रहे हैं। जिससे दोनों भाई बहन अलग होते आहाना नासमझी में अपनी माँ को देखती है। तभी आहाना की माँ बोलती है, तुम्हारी शादी का कार्ड बन चुका है, उसे माता जी के चरणों में चढ़ाना, इसलिए आज हम सभी मंदिर चले गए और पंडित जी से भी मिल लेंगे।
तभी अभिमान अपने शांत भाव में बोला, I have no time, मेरी इंपॉर्टेंट मीटिंग है, अभी कंपनी जाना होगा। जिसे देख उसकी माँ उसे घूर के देखने लगती है, फिर उसे गुस्से से बोलती है, तुम्हारा तो हमेशा का बस यही है, कभी घर के फंक्शन में कभी ढंग से रहते हो, तुम्हारी बहन की शादी कुछ दिनों में होने वाली है और तुम्हें अपने काम की पड़ी है। यहाँ तुम्हारी बहन की शादी होने वाली है और तुम्हारी अभी तक शादी नहीं हुई है, सत्ताईस साल के बुढ़े होने वाले हो तुम, कब शादी कर रहे हो? तभी अभिमान अपने ठंडे स्वर में अपनी माँ को जवाब देता है, Mom I am only twenty seven. अभिमान को अपनी माँ की ताने सुनने की आदत सी हो गई थी, उसे हर बार इसी का ताना देती थी, शादी कर लो शादी, इसलिए उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था। लेकिन उसका जवाब सुनकर उसकी माँ को और गुस्सा जाता है। अब फिर से अभिमान की माँ का अभिमान को शादी के लिए टॉर्चर करना चालू हो जाता है और उसकी बहन अहाना और उसके डैड अधिराज ओबरॉय आराम से अपने बेटे को डांट खाते हुए देख रहे थे। अधिराज ओबरॉय को तो अपने बेटे को अपनी बीवी से डांट खाते हुए देख बड़ा मजा आ रहा था, क्योंकि उसके जिद्दी नचरेल गुस्सैल और घमंडी बेटे को अगर कोई हैंडल कर सकता था उसकी बीवी थी, वरना किसी की हिम्मत नहीं थी कि उसे कोई ऊंची आवाज में बात भी कर सके। अभिमान की माँ उसे डट जा रही थी और उसे बोली जा रही थी, लेकिन अभिमान को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। और हाँ आराधना जी, मैं आपसे नाराज नहीं हूँ, एक आप ही तो है जो मुझे भर भर के कमेंट करती है और आप बोल रही थी फेस टू फेस गेम खेलना चाहिए, तो ये स्टोरी थोड़ी अलग है और मैं ज़्यादा को कुछ भी नहीं बता सकती क्योंकि मैंने एक्सप्लेन करने के चक्कर में अपनी स्टोरी कई सारे सस्पेंस आपको बता दिया गलती से। और पहली बार मैं किसी सनकी टाइप का स्टोरी लिख रही हूँ जो मैं ढंग से लिख नहीं पा रही, इसलिए मुझे स्टोरी अपलोड करने में टाइम लगता है। मुझे पहले सनकी के टाइप सोचना पड़ता है और उसका रिएक्शन याद करना पड़ता है, तब जाकर भी स्टोरी लिख पाती हूँ।